नमस्कार, खत्री डेयरी फार्म के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। आज हम एक विशेष मुद्दे पर बातचीत करेंगे और वह है डेयरी प्रशिक्षण, डेयरी ट्रेनिंग। इसके लिए हमारे बीच में एक विशेष मेहमान सूर्या फाउंडेशन से श्री गौतम नाइक जी हैं। तो आइए हम बातचीत करते हैं उनसे इस डेयरी प्रशिक्षण विषय पर। गौतम जी नमस्कार, आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते भारत जी, खत्री डेयरी फार्म के सभी दर्शकों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार। और ये यूट्यूब चैनल एक बहुत अच्छा माध्यम है जो सामान्य पशुपालकों और किसानों तक बहुत सारी योजनाएँ, बहुत सारी बातें और उन तक पहुंचाता है। ये एक बहुत अच्छा चैनल है। मैं आपसे जुड़े सभी चैनल्स को और इनसे इनके दर्शकों को भी धन्यवाद करता हूं।
गौतम जी, जैसा कि आपने हमें बताया था कि आप एक कोई ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज करने वाले हैं डेयरी फील्ड से रिलेटेड, आप क्या बताएंगे इस डेयरी प्रशिक्षण का आपका मुख्य उद्देश्य क्या है?
भारत जी, जैसा आपने पूछा कि हमारी संस्था का जो प्रशिक्षण है इसका उद्देश्य क्या है, तो सबसे पहले मैं बता दूं, मैं सूर्या फाउंडेशन से हूं, जो एक सामाजिक संस्था है जो पिछले 25 वर्षों से और आदर्श गांव योजना पर काम कर रही है। हमारे संस्था के चेयरमैन आदरणीय पद्मश्री जयप्रकाश जी का मानना है कि गांव का किसान जब खुशहाल होगा तभी गांव संपन्न हो सकता है, खुशहाल हो सकता है। और उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि किसान स्वावलंबी बने, किसान की आय में बढ़ोतरी हो, जैसा हमारे प्रधानमंत्री जी भी मानते हैं। और किसान की आय की बढ़ोतरी का एक बहुत बड़ा साधन कृषि के साथ-साथ उसका पशुधन है। वो जो पशु रखता है, चाहे गाय, भैंस, बकरी कुछ भी रखे, वो उसका एक एक्स्ट्रा इनकम सोर्स है। उसमें अगर उसने सही रूप से मैनेजमेंट सीख लिया, सही प्रबंधन उसका कर लिया, तो उसकी आय में किसानी फसल के साथ-साथ वो उसमें अभिवृद्धि हो सकती है, विकास हो सकता है। और हम देखते हैं कि देश भर में कई ऐसे उदाहरण हैं जिन्होंने डेयरी को, डेयरी सेक्टर को एक अपना एम बनाया, एक उद्देश्य से उन्होंने इसकी स्थापना की और आज एक सफल डेयरी उद्यमी बने। लेकिन भारत जी, मैं कहना चाहूँगा, कुछ ऐसे लोग हैं जो केवल ये सुनते हैं कि दूध का दाम डेढ़ सौ रुपये किलो है, घी का दाम ढाई हज़ार रुपये किलो है, और उससे वो सुन करके ही पशुपालन शुरू कर देते हैं। और होता क्या है, अल्टीमेटली बिना प्रबंधन सीखे, बिना ट्रेनिंग लिए उनको घाटा होता है। और घाटा होने के बाद एक बार अगर किसी को घाटा हो जाए तो वो उसका मन बहुत खिन्न हो जाता है और उस व्यवसाय से वो उसका जी हट जाता है।
मेरा मानना है कि कोई भी काम के लिए ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है, चाहे आप कोई भी काम कर रहे हो, ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है। ट्रेनिंग से हमको जो भी हम काम कर रहे हैं उसके लिए एक अच्छा ज़रिया मिलता है कि हम, हम उसको कैसे एक सही अंजाम तक पहुंचाएं। हम ये ऑनलाइन DAIRY TRAINING CAMP शुरुआत करने का हमारा उद्देश्य यही है कि जो डेयरी उद्यमी जो डेयरी को व्यवसाय के रूप में ले रहे हैं वे इसका उचित प्रबंधन सीखें। मैं आपको बताना चाहूंगा, भारत दुनिया के दूध उत्पादन के अग्रणी देशों में है, लेकिन प्रति पशु हमारे यहाँ दूध उत्पादन आज भी बहुत कम है। और उसका सबसे बड़ा कारण जो मैं मानता हूं वो वैज्ञानिक पद्धति से डेयरी पालन नहीं हो रहा है। लोग परंपरागत कर रहे हैं, परंपरागत प्रबंधन भी अच्छा है, लेकिन उसमें वैज्ञानिक प्रबंधन और मिल जाए तो जैसे सोने में सुहागा होता है उस प्रकार की स्थिति हो जाएगी। तो इसीलिए डेयरी व्यवसाय को सफल और अच्छा बनाने के लिए हम इस प्रकार का प्रशिक्षण का आयोजन कर रहे हैं।
अच्छा गौतम जी, आप हमें बताइए कि जो आपकी संस्था है वो इस फील्ड में क्या कार्य कर रही है और आपने अभी तक कितने शिविर इससे रिलेटेड लगाए हैं या आपका बैकग्राउंड इस फील्ड में क्या है?
हमारी संस्था यानी सूर्या फाउंडेशन, मैंने जैसे बताया पिछले 25 वर्षों से इस विषय पर कार्य कर रही है, लेकिन पिछले 6-7 वर्षों से हम गो आधारित ग्राम विकास की ओर बढ़े हैं। हमारा मानना है कि गाय, भूमि और व्यक्ति, ये तीनों एक गोल्डन ट्रायंगल है। व्यक्ति गाय और भूमि के बिना चल नहीं सकता, जो किसान है खासकर से। गाय, व्यक्ति और भूमि जहां से चारा उत्पादन होता है उसके बिना चल नहीं सकता, और भूमि बिना मनुष्य और बिना गाय के चल नहीं सकती, उसके पोषण के लिए, उसकी उर्वरा शक्ति को बढ़ाने के लिए चाहिए। तो इसलिए ये तीनों गोल्डन ट्रायंगल है। इसमें एक का भी अगर, एक भी अगर इसमें पिछड़ा रह जाता है, अधूरा रह जाता है, तो समग्र विकास नहीं हो सकता। इसीलिए हमारी संस्था गो आधारित कृषि, गो आधारित ग्राम विकास पर काम करती। पिछले दिनों हमने ऐसे अनेक शिविर लगाए जो गोपालन संबंधी है। गाय आधारित कृषि कैसे अच्छी हो, किसानों का इनपुट कॉस्ट कम हो, इसके लिए हमने प्रयास किया। वो पेस्टिसाइड और बहुत सारे रासायनिक जो डालते हैं, इसके बजाय गोबर गौमूत्र का कैसे उपयोग करें। महिलाओं को हमने प्रशिक्षण दिया कैसे गोबर गौमूत्र के उपयोग से आप फिनाइल बना सकते हैं, आप धूप बत्ती बना सकते हैं, आप हवन के उपले बना सकते हैं, ऐसी बहुत सारी सामग्रियां जो घरों में उपयोग होती हैं बना सकते हैं। तो इस प्रकार से हमारा प्रशिक्षण का पिछले 25 साल का बैकग्राउंड है और उसके बिहाफ पे हम NDRI, जो राष्ट्रीय डेरी अनुसंधान संस्थान करनाल है, जो भारत का सबसे बड़ा डेयरी सेक्टर का इंस्टीट्यूट है, और सूर्या फाउंडेशन, ये दोनों के संयुक्त तत्वाधान में ये डेयरी प्रशिक्षण शिविर का आयोजन कर रहे हैं।
आ, बहुत अच्छा लगा गौतम जी, आपकी संस्था इसमें बहुत अच्छा कार्य कर रही है।
ये जो शिविर लगने वाला है, इसमें क्या-क्या विषय रहने वाले हैं और उन विषयों को लेने के लिए कौन-कौन एक्सपर्ट, कौन वक्ता के रूप में आने वाले हैं?
देखिए, मैं आपको एक बात स्पष्ट कर दूं कि ये जो प्रशिक्षण है, जब निवासी होता है, सब लोग एक साथ रहते हैं, एक दूसरे के भावनाओं का आदान प्रदान होता है, विचारों का आदान प्रदान होता है, तो व्यक्ति ज़्यादा सीखता है। परंतु अभी जो है परिस्थितियां विपरीत है। आप भी जानते हैं कि किस प्रकार से लोग घरों में हैं, यात्राओं पर प्रतिबंध है कहीं-कहीं, और अब तो हम तीसरी लहर की भी बात कर रहे हैं। तो देश में ऐसी परिस्थितियां हैं, लेकिन क्या हमको हम हमारी गति को विराम लगाना है? जी नहीं, हमको आगे बढ़ना है। इसलिए सूर्या फाउंडेशन ने NDRI के माध्यम से एक पर्याय, ट्रेनिंग का पर्याय क्या हो सकता है, एक बीच का रास्ता क्या हो सकता है, इसके माध्यम से ये ऑनलाइन ट्रेनिंग की शुरुआत की। इसमें इस ट्रेनिंग को देने के लिए मैंने जैसे बताया, देश की सबसे बड़ी डेयरी संस्था NDRI करनाल, लाला लाजपत राय पशु चिकित्सा एवं पशु विज्ञान महाविद्यालय, जिसको LUVAS के नाम से जानते हैं, वो जो हिसार हरियाणा में है, और इसी प्रकार गढ़वासू पंजाब में है, एनडीडीबी गुजरात में है, और भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान दिल्ली के वरिष्ठ वैज्ञानिक, जिन्होंने अनेक ऐसे हजारों लोगों का मार्गदर्शन किया और उनको आगे बढ़ाया है, वे सभी वैज्ञानिक इस शिविर में अपने अच्छे लेक्चर के द्वारा अपने विषय के विशेषज्ञ हम उनको हम सबको मार्गदर्शन करेंगे। और जो अपने विषय के विशेषज्ञ हैं, और केवल वैज्ञानिक ही नहीं, हम इस शिविर में कुछ ऐसे सफल डेयरी उद्यमों को भी आमंत्रित करेंगे जिन्होंने अपने अपने क्षेत्र में कीर्तिमान स्थापित किए हैं, जो दो गाय से शुरू किया, जिन्होंने दो भैंसों से शुरू की, आज उनके पास एक बहुत बड़ा हर्ड है, 200, 400, 600 गायों तक रखते हैं और एक सफल डेयरी उद्यमी बने हैं। ऐसे कई सारे डेयरी उद्यमियों का अनुभव कथन भी हम इस शिविर में कराएंगे। तो दो प्रकार के लोग, एक तरफ वे जो वैज्ञानिक हैं, दूसरी तरफ वे जो इस विषय पर कीर्तिमान स्थापित कर रहे हैं, ऐसे दोनों लोगों को वक्ता के रूप में हम रखेंगे। अब जहां तक बात आई विषयों की, तो हम विषय में सबसे पहले हम डेयरी फार्म की शुरुआत कैसे करें, उसके बाद डेयरी फार्म के लिए उन्नत नस्लों का चयन कैसे करना है, एक पशु आवास का प्रबंधन कैसा हो, उन्नत नस्लों के साथ साथ नस्ल सुधार का कार्यक्रम कैसा हो, इसके लिए नंदियों का चयन कैसे करना, क्रॉस ब्रीडिंग, इन ब्रीडिंग कैसे होता है, वर्ष भर में हरे चारे का प्रबंधन कैसा हो, पशुओं में आहार प्रबंधन कैसा हो जिससे पशु बीमार ना पड़े, पशुओं में बीमारियों के सामान्य लक्षण क्या-क्या हैं और वो लक्षण देख करके हम उसका उपचार कैसे कर सकते हैं। उपचार के तीन तरीके, एलोपैथी, आयुर्वेदिक और होम्योपैथी तरीके से हम कैसे पशुओं के बीमारियों का इलाज कर सकते हैं।
पशुओं के प्रसव काल में उनकी देखभाल कैसे करें, ब्याने के बाद उनकी देखभाल कैसे करें, छोटे-छोटे बछड़े बछड़ियों का प्रबंधन, वो काफ तैयार कैसे, काफ मैनेजमेंट के बारे में हम बातचीत करेंगे। इसके साथ-साथ विभिन्न प्रकार की सरकारी योजनाएँ हैं जो डेयरी सेक्टर के लिए सरकार ने इसके लिए बहुत बड़े संसाधन साधन खोल रखे हैं। ऐसी सरकारी योजनाएँ कौन-कौन सी हैं और ऐसे मूल्य संवर्धन कैसे करना है, दूध उत्पादन में वैल्यू एडिशन कैसे करना, गोबर गोमूत्र में वैल्यू एडिशन कैसे करना, ऐसे अलग-अलग विषयों पर वरिष्ठ वैज्ञानिक एवं सफल पशुपालक मार्गदर्शन करेंगे।
बहुत अच्छा लग रहा है गौतम जी, हम आपको इस विषय पर बातचीत कर रहे हैं। ये हम सब लोग जानते हैं कि किसानों के लिए जो पशुधन है ये भी उनकी आय का बहुत बड़ा जरिया होता है। तो क्या आप हमें पूरी डिटेल में ये बता पाएंगे कि इस पूरे प्रशिक्षण से जो किसान है और जो पशुपालक है उसको क्या-क्या फ़ायदे होंगे, उसके सीधे आय में क्या इसका सीधा लाभ मिलेगा?
देखिए, जैसे मैंने पहले भी बताया कि अगर सही प्रशिक्षण व्यक्ति सीख ले तो उसको लाभ ही लाभ है। मैं एक उदाहरण से स्पष्ट करता हूं भारत जी, एक व्यक्ति के घर में गाड़ी है और उसको गाड़ी चलाना आता नहीं, तो अगर वो गाड़ी चलाता है तो जरूर एक्सीडेंट कर लेगा। ठीक इसी प्रकार अगर कोई व्यक्ति कोई काम शुरू करता है और ट्रेनिंग नहीं लिया तो आगे चल करके उसको नुकसान होगा, ये बात निश्चित है। इसीलिए हम प्रशिक्षण को महत्व देते हैं। तो इस प्रशिक्षण से जैसे मैंने सारे विषय बताए, अगर उन विषयों को वो सही रूप से सीखता है तो उसको लाभ ही लाभ है। जैसा कि मैंने, मैं बता रहा हूं कि इस शिविर के बाद में हम एक सर्टिफिकेट देंगे जो NDRI के माध्यम से होगा। इस सर्टिफिकेट के माध्यम से वो अपने डेयरी उद्योग में बढ़ोतरी कर सकता है, सरकारी योजनाओं का लाभ ले सकता है। दूसरा, वैल्यू एडिशन के माध्यम से लोग केवल गाय के दूध, घी, दही इसी पर आधारित है, लेकिन हम इसमें बताना चाहते हैं कि कैसे डेयरी अपशिष्ट प्रबंधन करना है। बायोगैस के द्वारा, गोबर गोमूत्र के उपयोग के द्वारा ये अपशिष्ट प्रबंधन भी सीख ले तो उसके खर्चे कम हो सकते हैं और खर्चे कम होंगे तो निश्चित रूप से आय बढ़ेगी।
गौतम जी, इसमें इस ट्रेनिंग में जुड़ने के लिए क्या तरीके हैं? एक आम किसान इस ट्रेनिंग, इस प्रशिक्षण से कैसे जुड़ सकता है? वो आपके शिविर को अटेंड कैसे करे?
ये शिविर पूर्णतः ऑनलाइन है, इसलिए घर बैठे मैं समझता हूँ ये एक सुनहरा अवसर है जिसके कारण आप इस शिविर में भाग ले सकते हैं और बहुत सरल है। इसमें जूम एप्लीकेशन के माध्यम से इस पूरे शिविर का संचालन दिनांक 19 जुलाई से 24 जुलाई 2021 तक होगा।
आपके डिस्क्रिप्शन में शिविर का लिंक दिया जाएगा और जो संपर्क सूत्र है आप उसमें फ़ोन करके इसको आप सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा और रजिस्ट्रेशन के बाद आपको जूम का लिंक दिया जाएगा और इन सत्रों के माध्यम से आप इस शिविर में भाग ले सकते हैं।
गौतम जी, एक बात और आप इसमें ऐड कर दीजिए कि एक इतना बड़ा कार्यक्रम आप ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, इतना बड़ा प्रशिक्षण है, तो उसके लिए कोई ना कोई शुल्क आपने तय किया होगा, वो आप हमारे दर्शकों को बता दें ताकि उनको अपने आप को रजिस्ट्रेशन करने में आसानी हो।
मेरा मानना है भारत जी, सीखने और सिखाने का कोई शुल्क ले नहीं सकता और कोई शुल्क दे नहीं सकता, लेकिन फिर भी एक व्यवस्था है। बहुत नॉमिनल चार्ज में, यानी पाँच सौ रुपये के शुल्क में हम ये पूरा शिविर ऑर्गेनाइज कर रहे हैं और ये रजिस्ट्रेशन के समय ही ये शिविर का शुल्क आपको जमा करना पड़ेगा। फिर उसके बाद आपको वो रजिस्ट्रेशन एक आईडी मिलेगी, उसके बिहाफ पे ही आप इस शिविर का संचालन Zoom App से कर सकते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद गौतम जी, आप हमारे चैनल पर आए।
बहुत बहुत धन्यवाद भारत जी, और आपने मुझे ये अवसर दिया कि उन पशुपालकों तक, उस किसानों तक हम इस मैसेज को पहुंचाएं कि किस प्रकार से एक अच्छा अच्छा प्रबंधन करके हम उनकी आय को बढ़ा सकते हैं और ये वैज्ञानिक तरीके से पशुपालन सीख करके हम एक सफल उद्यमी बन सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।
तो मैं हमारे खत्री डेयरी फार्म के सभी दर्शकों को मैं ये कहना चाहूँगा कि आप लोग भी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में इस ट्रेनिंग, इस प्रशिक्षण से जुड़ें और ज़्यादा से ज़्यादा इसका लाभ लें और इस फील्ड में बड़े-बड़े उद्यमी बने आप, ऐसी हमारी शुभकामनाएं हैं। बहुत बहुत नमस्कार।